दोस्तों Apple iMovie में हाल में ही एक नया अपडेट आया है जिसमें तीन नए फीचर्स को इंट्रोड्यूस किया गया है। जो सबसे पहला फीचर दोस्तों बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, वो टेक्स्ट से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, टेक्स्ट जो पहले आप कोई फॉर्मेटिंग टेक्स्ट में नहीं कर पाते थे, अब आप टेक्स्ट में कलर चेंज कर पाओगे, अब आप उसका font चेंज कर पाओगे, font size change कर पाओगे, position चेंज कर पाओगे। तो ये सब इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया है। साथ ही साथ दो और नए अपडेट्स आए हैं। मैं इन तीनों अपडेट्स के बारे में डिटेल में भी आपसे बात करने जा रहा हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Tech Champ. तो चलिए अब ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मीडिया में सबसे नीचे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड का एक नया ऑप्शन आया है। तो जैसे आप बैकग्राउंड पे जाते हैं, कई सारे बैकग्राउंड आपके सामने यहाँ पे आप राइट हैंड साइड में देख सकते हैं, यहाँ पे अवेलेबल है, जिसमें आपको प्लेन बैकग्राउंड, कलरफुल बैकग्राउंड और टेक्सचर बैकग्राउंड भी यहाँ पे मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें दोस्तों एक बैकग्राउंड है ग्रे कलर वाला, वो मैं अभी सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप कोई भी अपने वीडियो में आप इंपोर्ट कर सकते हैं। तो कोई एक बैकग्राउंड को मैं भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारा बैकग्राउंड है वो सेलेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको टेक्स्ट के बारे में दिखला देता हूँ कि जो सबसे इम्पोर्टेंट अपडेट है, और पहले ये बहुत बड़ा चैलेंज भी था टेक्स्ट को लेकर के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्स्ट में दोस्तों कई सारे एनिमेशन हैं, कुछ नया एनिमेशन को भी दिया गया है, कुछ पुराने वाले हैं। तो एक एनिमेशन को मैं अभी सेलेक्ट कर लेता हूँ, वो पॉपअप वाला एनिमेशन राइट हैंड साइड में जो है मैं उसे पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में font का साइन, कलर का साइन आ चुका है। लेकिन अभी सबसे पहले टेक्स्ट में मैं पहले कुछ लिख देता हूँ। तो दोस्तों हमारा टेक्स्ट जो है यहाँ पे लिखा गया। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखलाता हूँ कि font भी आप चेंज कर सकते हैं। तो कई सारे font इसमें दिया गया है, बहुत सारे font हैं। मेनली मेरा ये यहाँ पे फेवरेट फॉन्ट्स है और देख सकते हैं आप नीचे कई सारे फॉन्ट्स यहाँ पे दी गई हैं। सो font का कोई प्रॉब्लम है नहीं। एक मैं font सेलेक्ट कर लेता हूँ जो मेरा फेवरेट है और इसे मैं मीडियम पे रखता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा font भी अब चेंज हो चुका है। तो अब यहाँ देखिए आप जस्ट लेटर पे आप होल्ड करोगे और जैसे जैसे आप उसको मूव कराओगे ये इसका position चेंज हो रहा है। तो इस तरह से आप position को भी चेंज कर सकते हैं। टेक्स्ट पे जस्ट आपको टैप करके होल्ड करना होगा और उसको आप नेविगेट करके position को चेंज कर सकते हैं। फिर दोस्तों आप कलर पे सेलेक्ट करोगे तो देखिए तीन तरह का कलर का यहाँ पे ऑप्शन दिया है, तीन तरह से कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं। और चौथा भी एक है पिक करने वाला ऑप्शन। तो पहले देखिए मैं यहाँ पे एक कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ, रेड वाला। रेड तो मेरा फेवरेट है।
तो यहाँ पे मैं रेड कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। कलर आप जिस तरह से चाहें उस तरह से आप जितना भी तरह का कलर आता है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे पिक करने का भी ऑप्शन दिया है, तो आप कलर को पिक भी कर सकते हैं कहीं से। देखिए यहाँ से ग्रे को मैंने पिक किया तो यहाँ से ग्रे पिक हो गया। तो ऊपर में जो ग्रिड के ऊपर जो आप देख रहे हैं ब्लू पेन बना हुआ है, उसी से आप कलर को पिक कर सकते हैं। तो मैं फिर से इसे रेड कर देता हूँ, तो हमारा जो font का जो कलर है वो चेंज हो गया, टेक्स्ट का कलर। और यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन में जाने के बाद देख सकते हैं आप डिफ़ॉल्ट, लोअर थर्ड, ये सब स्टाइल दिया गया है पहले से। तो आप इसे लोअर थर्ड करेंगे तो देखिएगा इसका जो size है वो थोड़ा छोटा हो जाएगा। और दोस्तों ऑप्शन में जो थ्री डॉट दिया गया है इसमें आप देख सकते हैं टेक्स्ट का शैडो आप दे सकते हैं, अपर केस में कर सकते हैं, साउंड इफेक्ट अगर कुछ डालना है तो आप डाल सकते हैं। फिर नीचे में फुल क्लिप ड्यूरेशन है कि टेक्स्ट जो है वो पूरे क्लिप में होना चाहिए या एक कस्टम टाइम में होना चाहिए, तो ये सब आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं फुल क्लिप को हटा देता हूँ और आपको फिर मैं बाद में फुल क्लिप करके भी दिखला दूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा टेक्स्ट का कलर चेंज हो गया, position भी आप चेंज करना सीख गए। अब आप दो फिंगर को होल्ड करके जूम आउट और जूम इन करके आप टेक्स्ट का size बड़ा छोटा कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूँ। तो मैं इतना बड़ा size में रख देता हूँ इसे, और कहीं भी इसका मैं position अभी चेंज कर सकता हूँ। बड़ा ही सिंपल है, बहुत ईजी है दोस्तों। ऐसे भी Apple iMovie बहुत ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। तो देखिए हमारा ये वीडियो इस तरह से प्ले हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए वीडियो पूरा प्ले हुआ नहीं और टेक्स्ट गायब हो गया। तो आप टेक्स्ट का ड्यूरेशन फुल क्लिप ड्यूरेशन कर देंगे तो आप टेक्स्ट को पूरे वीडियो में प्ले कर पाएंगे। जैसे देखिए मैं इसे फिर से प्ले करता हूँ। सो आप देख सकते हैं अब जो ये टेक्स्ट है ये गायब नहीं हो रहा है, ये पूरा वीडियो में चलेगा। सो, ये था दोस्तों हमारा टेक्स्ट से रिलेटेड जो पहला फीचर्स जो दिया गया है वो टेक्स्ट का मैंने आपको दिखला दिया। तो अब दोस्तों मैं एक वीडियो फाइल को इंपोर्ट करना चाह, चाहता हूँ जिसमें आपको मैं तीसरा फीचर दिखलाऊंगा। और यहाँ पे एक वीडियो मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ जल्दी से। सो, हमारा एक वीडियो यहाँ पे आ गया। अब इसमें देखिए वीडियो में जो एक फ़िल्टर का ऑप्शन रहता है उसमें आप फ़िल्टर को फ़िल्टर का वैल्यू को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं ये विंटेज वाला जो फ़िल्टर है उसे अप्लाई कर दिया और देखिए आप मैं इसका वैल्यू को कम ज़्यादा कर सकता हूँ। तो जितना हमको चाहिए फ़िल्टर का उस वीडियो के लिए, पार्टिकुलर उस वीडियो के लिए, तो मैं यहाँ से उसे कस्टम कर सकता हूँ। और भी कई सारे फ़िल्टर्स हैं, किसी को भी सेलेक्ट करके आप चाहें तो कस्टम कर सकते हैं।
तो मैं यहाँ पे कुछ सेट करके दिखलाता हूँ। तो मेजर दोस्तों जो तीन फीचर्स था वो था एक नया जो आप बैकग्राउंड को ऐड किए तो बैकग्राउंड वाला फीचर्स, फिर है दोस्तों आपका टेक्स्ट वाला फीचर जो सबसे इम्पोर्टेंट है, और ये है दोस्तों तीसरा फिल्टर। आप वीडियो में फ़िल्टर जो लगाते हैं उसका आप वैल्यू को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। मेजर जो वैल्यू है वो कस्टमाइज होता है, यही नया इंट्रोड्यूस किया गया है फ़िल्टर को लेकर के। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप iMovie में नए हैं, अभी आपने शुरुआत किया है, तो दोस्तों हमारा एक वीडियो है जिसका नाम है iMovie tutorials for beginners. तो अगर आप चाहें दोस्तों तो उस वीडियो को देख सकते हैं, तो जिसमें दोस्तों मैंने एकदम बेसिक से बतलाया है और उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आशा करूँगा कि आपको हमारा ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। So please don't forget to like and subscribe our channel. Thank you for watching.